आज हम सीखेंगे राशियों की तुलना से संबंदित निमनलिखित अवधार नाएं इस बकसे में 18 लाल गेंदे हैं और 6 सफेद गेंदे हैं अगर आपको इनकी संख्याओं की तुलना करने के लिए कहा जाए तो आप यहां कैसे करेंगे? इनकी तुलना करने के लिए हम कह सकते हैं कि सफेद गेंदो की संख्या से लाल गेंदो की संख्या अधिक है लेकिन ऐसे कथन से हमें संख्या का बोध नहीं होता ऐसी स्थिती में हम तुलना इस प्रकार भी कर सकते हैं कि यहां लाल गेंदो की संख्या सफेद गेंदों की संख्या के तुलना में 18 रिण 6 बराबर 12 से अधिक है इसी तरह हम इनकी तुलना भाग द्वारा भी कर सकते हैं जैसे यहां लाल गेंदों की संख्या विभाजित सफेद गेंदों की संख्या बराबर 18 विभाजित 6 इसे हम 18 बटे 6 भी लिख सकते हैं जिससे हमें 3 बटे 1 यह भिन्न प्राप्त होगा इससे हमें पता चलता है कि लाल गेंदों की संख्या सफेद गेंदों की संख्या से 3 गुना है दो राशियों की कितने गुना के रूप में तुलना एक अनुपात यानि रेश्यो कहलाती है इस तरह से हम कह सकते हैं कि लाल गेंदों की संख्या का सफेद गेंदों की संख्या से अनुपात तीन अनुपात एक है जिसका अर्थ है कि एक सफेद गेंद की तुलना में तीन लाल गेंदे है अनुपाद की ही तरह हम तुलना प्रतिशत यानि पसंटेज के रूप में भी व्यक्त कर सकते हैं जैसे यहां हम देखते हैं कि कुल 18 धन 6 बराबर 24 गेंदे हैं 24 गेंदों में 18 लाल गेंदे हैं इस तरह से हम कह सकते हैं कि बक्से में कुल गेंदों का 18 बटे 24 भाग लाल गेंदे हैं यानि कि बक्से में 18 बटे 24 गुणा 100 प्रतिशत बराबर 3 बटे 4 गुणा 100 प्रतिशत बराबर 75 प्रतिशत लाल गेंदे हैं इसी तरह हम देखते हैं कि यहां 24 गेंदों में से 6 सफेद गेंदे हैं याने कि बक्से में 6 बटे 24 गुणा 100 प्रतिशत बराबर 1 बटे 4 गुणा 100 प्रतिशत बराबर 25 प्रतिशत सफेद गेंदे हैं ध्यान रहे इन दोनों स्थितियों में हमने एक एक विधी का प्रयोग किया है। ध्यान रहे प्रतिशत यह चिन्न एक प्रतिशत दर्शाता है याने के एक बटे सो। इस तरह से जब हम सौ प्रतिशत कहते हैं तो इसका अर्थ है कि सौ गुणा एक बटे सौ बराबर एक इसलिए यहां संख्या के मान में कोई बदलाब नहीं होता और हम संख्या को प्रतिशत में व्यक्त कर बाते हैं यह आवश्यक नहीं कि प्रतिशत में व्यक्त करने के लिए हमें संख्याओं की जानकारी होनी ही चाहिए। बलकि हम अनुपात की सहायता से भी प्रतिशत प्राप्त कर सकते हैं। जैसे यहां लाल गेंदों की संख्या का सफेद गेंदों की संख्या से अनुपात तीन इसे हम एक और तरीके से भी व्यक्त कर सकते हैं, चुकि बक्से में 75 पृतिशत ृंसलिए बक्से में 100 पृतिशत सफ़ीद गेन्दे हैं। इस तरब हमने अनुपात से पृतिशत प्राप्त कर लिया है। अब हम तुलना कर सकते हैं कि बक्से में 75 प्रतिशत लाल गेंदे और 25 प्रतिशत सफेद गेंदे हैं अब चलिए जानते हैं वृद्धी प्रतिशत यानि percentage increase एवं रास प्रतिशत यानि percentage decrease के बारे में बक्से में कुल 24 गेंदे हैं इसमें हमने कुछ सफेद गेंदे और रख दी, जिससे गेंदों की कुल संख्या बढ़कर 36 हो गई, इस तरह से यहां गेंदों की कुल संख्या में 36-24 बराबर 12 से वृद्धी हुई, यानि कि 12 अतिरिक सफेद गेंदे रखी गई, चुकि मूल संख्या में वृद्धी यानि इंक्रीज हुई है, इसलिए हम मूल संख्या को आधार लेंगे, इस प्रकार प्रतिशत में वृद्धी होगी, वृद्धी बटे मूल संख्या गुना 100 प्रतिशत, जैसे यहां 12 बटे 24 गुना 100 प्रतिशत, बराबर एक बटे 2 गुना 100 प्रतिशत, बराबर 50 प्रतिशत, इ अब बक्से के कुल 24 गेंदों में से हमने 6 लाल गेंदे निकाल ली जिससे अब गेंदों की कुल संख्या 18 हो गई याने कि अब गेंदों की संख्या में 6 गेंदों का रास याने डिक्रीज हुआ है इस तरह हम कह सकते हैं कि गेंदों की संख्या में प्रतिशत रास बराबर 6 ब कभी कभी हमें प्रतिशत का एक रफ अनुमान लगाना आवशक होता है ऐसी स्थिती में हमें आकलन की समझ सायता प्रदान करती है इसे हम अगले वीडियो में समझेंगे तो आज हमने सीखा राश्यों की तुलना से संबंधित निम्नलिकित अवधार नाएं अगले वीडियो में हम सीखेंगे प्रतिशत में आकलन आज हम सीखेंगे प्रतिशत में आकलन चलिए जानते हैं प्रतिशत में आकलन यानि estimation in percentage कैसे किया जाता है मान लीजिए हमें 451.23 का 9 प्रतिशत ग्याद करना है चलिए आकलन द्वारा इसे हल करे हम 451.23 का निकटम दहाई में सनिकटन यानि approximation करेंगे यहां 451.23 460 की तुलना में 450 के ज्यादा पास है इसलिए हम इस संख्या की स्थान पर 450 लेंगे चुकि हमें 9 प्रतिशत ग्याद करना है इसलिए हम 450 गुणा 9 बटे 100 कर सकते हैं लेकिन इसे और भी आसान तरीके से भी किया जा सकता है जैसे हम पहले 450 का 10 प्रतिशत प्राप्त कर लेंगे जो प्राप्त करना आसान है 450 का 10 प्रतिशत है 45 इसी तरह हम 450 का 1 प्रतिशत प्राप्त कर लेंगे जो होगा 4.50 यानि की 4.5 अब हम 45 में से 4.5 घटा लेंगे तो हमें 450 का 9 प्रतिशत प्राप्त होगा 41.5 इसलिए 451.23 का 9 प्रतिशत लगबग 41.5 है अब क्या आप 358.3 का 25 प्रतिशत ग्याद कर पाएंगे विडियो रोक कर प्रयाज कीजिए चलिए हम बताते हैं 358 का निकटम दहाई में सन्य घटन 360 है 25 प्रतिशत का अर्थ है 25 बटे 100 यानि की 1.4 इस तरह से 360 का 25 प्रतिशत मतलब 360 का चौथा भाग यानि की 360 बटे 4 यानि की 90 तो आज हमने सीखा प्रतिशत में आकलन अगली वीडियो में हम राशियों के तुलना से संबंधित कुछ उधारन देखेंगे आज हम देखेंगे निम्नलिखित अवधारनाओं के उधारन एक टोकरी में केले और अनार तीन अनुपात पांच के अनुपात यानि रेशियों में है बता कीजिए टोकरी में केले कितने प्रतिशत है और अनार कितने प्रतिशत है हमें दिया है कि केलों की संख्या का अनार की संख्या से अनुपात तीन अनुपात पांच है बिल्कुल सही, यहां प्रतेक 5 अनार की तुलना में 3 केले हैं। इस तरह से हम कह सकते हैं कि प्रतेक 5 दन 3 बराबर 8 फलो की तुलना में 5 अनार हैं और 3 केले हैं। इस तरह से प्रतेक 8 फलो में केलो की संख्या का प्रतिशत 3 बटे 8 गुणा 100 प्रतिशत बराबर 37.5 प्रतिशत और अनार की संख्या का प्रतिशत बराबर 5 बटे 8 गुणा 100 प्रतिशत बराबर 62.5 प्रतिशत हैं हम 100 प्रतिशत में से केलो के प्रतिशत को घटा कर भी अनार का प्रतिशत प्राप्त कर सकते हैं यानि कि अनार का प्रतिशत बराबर 100 प्रतिशत रिंड 37.5 प्रतिशत बराबर 62.5 प्रतिशत अगला उधारण एक विद्याले की छटी कक्षा में कुल 120 विद्यार्थी है इन में से 50 प्रतिशत विद्यार्थी और टो रिक्षा से विद्याले आते हैं 30% विद्यार्थी साइकल से विद्याले आते हैं और 6% विद्यार्थी स्कूल बस से विद्याले आते हैं। ग्याद कीजिए कितने प्रतिशत विद्यार्थी स्कूल बस से विद्याले आते हैं। हमें स्कूल बस से आने वाले विद्यार्थियों की संख्या ग्याद करनी है क्या आप बता सकते हैं यह हम कैसे पता करेंगे सोचिए सोचिए इसे हम अलग-अलग विद्यों से ग्याद कर सकते हैं जैसे हम देखते हैं कि पचास प्रतिशत विद्यार्थी और रिक्षा से विद्या ले आते हैं तीस प्रतिशत विद्यार्थी साइकल से विद्या ले आते हैं और शेश विद्यार्थी यानि सोप्रतिशत रिन पचास प बराबर 100 प्रतिशत रिण 80 प्रतिशत बराबर 20 प्रतिशत विद्यार्थी बस से विद्याले आते हैं। इस तरह से बस से विद्याले आने वाले विद्यार्थियों की संख्या बराबर 120 का 20 प्रतिशत बराबर 20 बटे 100 गुणा 120 बराबर 24 है। अगला उधारण दूद और पानी के मिश्रण यानि मिक्स्चर में 15 प्रतिशत पानी है अनुमान लगाईए कि 29.650 शून्य लिटर मिश्रण में लगबग कितना पानी होगा यहां हम आकलन से इस सवाल को कम समय में हल कर सकते हैं सबसे पहले चलिए सवाल को समझे दूद और पानी के मिश्रण में 15 प्रतिशत पानी है इस तरह से कुद 29.650 मिश्रण में पानी होगा 29.650 का 55 प्रतिशत यानि की 15 प्रतिशत गुणा 29.650 लिटर सबसे पहले हम 29.650 का निकटम दहाई से सनिक टन करेंगे जो होगा 30 लिटर इस तरह से पानी की मात्रा होगी 15 प्रतिशत गुणा 30 लिटर इससे ही हम 10 प्रतिशत धन 5 प्रतिशत गुणा 30 लिटर यानि 10 प्रतिशत गुणा 30 लिटर धन 5 प्रतिशत गुणा 30 लिटर इस प्रकार लिख सकते हैं अब हम 30 का 10 प्रतिशत ग्याद करेंगे जो होगा 3 लिटर अगर हम इसका ही आधा करते हैं तो हमें 30 का 5 प्रतिशत प्राप्त होगा एक बटे 2 गुणा 3 लिटर बराबर 1.5 लिटर अब हम दोनों को जोड लेंगे तीन लिटर धन 1.5 लिटर बराबर 4.5 लिटर यानि कि पानी की मात्रा होगी लगभग 4.5 लिटर आज हमने देखे निम्नलिकित अवधार्नाओं के उधारण अगले वीडियो में इनसे संबंधित कुछ मित्याधार्नाएं देखेंगे आज हम देखेंगे निम्नलिकित अवधार्नाओं से संबंधित मित्याधार्नाएं और कुछ गल्तिया मित्याधार्ना एक निम्नलिकित में से कौन सी संख्या का मान 38 प्रतिशत है कुछ बच्चे प्रतिशत चिन्द का अर्थ नहीं समझ पाते वे सोचते हैं कि प्रतिशत मतलब 100 और 38 प्रतिशत का अर्थ है 38 गुणा 100 इस समझ से वे ओप्षन एक जवाब देते हैं जो कि एक गलत जवाब है ध्यान रहे प्रतिशत मतलब 1 बटे 100 इसलिए 38 प्रतिशत मतलब 38 बटे 100 इसलिए ओप्षन दो सही जवाब है मिथ्यधारना दो पंद्रा फलो की थेली में कुल पांच आम है और शेश सभी चीकू है ग्याद कीजिए आम की संख्या का चीकू की संख्या से अनुपात यानि रेशियो क्या है कुछ बच्चे सवाल में दी जानकारी को ठीक से नहीं समझते तथा क्या पता करना है इसको नजर अन्दास करते हैं वे पंद्रह और पांच ये दोनों संख्या है सवाल और ऑप्शन एक दोनों में देखकर सोचते हैं कि ऑप्शन एक ही दिये सवाल का जवाब है इसलिए वे ऑप्शन एक का चयन करते हैं जो की एक गलत जवाब है हमें सवाल को ठीक से पढ़ना चाहिए तता क्या दिया है और क्या पता करना है इसे ठीक से समझना चाहिए केवल तब ही हम सही जवाब दे पाएंगे यहाँ 15 फलो की कुल संख्या है जिसमें से 5 आम है हम कह सकते हैं कि ठेली में चीकू की संख्या बराबर 15 रण 5 बराबर 10 है इस तरह से आम की संख्या का चीकू की संख्या से अनुपाद 5 अनुपाद 10 है इसलिए ऑप्शन दो सही जवाब है मित्यधारना 3 यदि किसी संख्या का 4 बटे 3 प्रतिशत संख्या 24 है तो वह संख्या क्या है अग्यात संख्या पता करने के लिए बच्चे प्रतिशत चिन्नों को नजरंदास कर देते हैं और 4 बटे 3 का 24 से गुणन करते हैं जिससे उन्हें 32 यह जवाब प्राप्त होता है लेकिन यह एक गलत जवाब है इसलिए option एक गलत जवाब है यह गलती सवाल को ठीक से न समझने के कारण होती है यहां हमें ऐसी संख्या चाहिए जिसका 4 बटे 3 प्रतिशत 24 है अगर हम अग्यात संख्या को x माने तो हम कह सकते हैं कि 4 बटे 3 प्रतिशत गुणा x बराबर 24 चोकि प्रतिशत का अर्थ 1 बटे 100 है इसलिए हम लिख सकते हैं 4 बटे 3 गुणा 1 बटे 100 गुणा x बराबर 24 इसे ही हम लिख सकते हैं x बराबर 24 गुणा 100 गुणा 3 बटे 4 बराबर 6 गुणा 100 गुणा 3 बराबर 1800 इस प्रकार हमें अग्यात संख्या यानि X का मान प्राप्त होता है 1800 इसलिए option दो सही जवाब है अब चलिए जानते हैं वृद्धी प्रतीशत और रास प्रतीशत से सम्बंधित कुछ गलतिया गलती एक कुछ बच्चे सूचते हैं कि वृद्धी प्रतीशत यानि percentage increase कभी भी 100 प्रतीशत से अधिक नहीं हो सकता लेकिन यह एक गलत समझ है मान लीजिए किसी दुकानदार को एक रुपया खर्च करने पर तीन रुपय मिलते हैं तो उसका लाब होगा दो रुपय और लाब प्रतीशत होगा दो पटे एक गुणा 100 बराबर 200 प्रतीशत गलती दो यदि 100 में 25 प्रतीशत की कमी होती है तो जवाब 75 आता है इससे बच्चों की धार्णा बन जाती है कि 100 प्राप्त करने के लिए 75 में 25 प्रतीशत की वृद्धी करनी पड़ेगी लेकिन यह एक गलत समझ है सही समझ यह है कि यदि 100 में 25 प्रतीशत की कमी होती है तो जवाब 75 जरूर आता है लेकिन जब 75 में 25 प्रतीशत की वृद्धी होती है तो परिणाम 75 धन 75 का 25 प्रतीशत बराबर 75 धन 25 पटे 100 कुणा 75 बराबर 75 धन 18.75 बराबर 93.75 आता है परिणाम 100 नहीं आता गलती 3 यदि 100 में से 20 प्रतिशत का रास होता है तो परिणाम 80 आता है इससे बच्चों की मिध्याधारना बन जाती है कि 80 से 100 प्राप्त करने के लिए 20 प्रतिशत की वृद्धी आवश्यक होगी लेकिन यह भी गलत समझ है यहां 80 से 100 प्राप्त करने के लिए 20 की वृद्धी आवश्यक है लेकिन यहां आधार 80 होगा क्योंकि वृद्धी 80 में हो रही है इसलिए वृद्धी प्रतिशत होगा 20 पटे 80 गुणा 100 बराबर 25 प्रतिशत आज हमने देखी निम्नलिखित अवधार्नाओं से संबंदित मिथ्याधार्नाए और कुछ गलतिया आज हम सीखेंगे बट्टा और खरिदारी से संबंदित कर के बारे में अक्सर दुकांदार ग्राहकों को अकरशित करने के लिए तथा अपनी वस्तूओं को बेचने के लिए वस्तू के अंकित मूल्य यानि मार्क्ट प्राइस MP पर कुछ छूट देते हैं जैसे यहां एक कमीज का अंकित मूल्य 250 रुपए है जबकि उसका विक्रय मूल्य यानि सेलिंग प्राइस SP 200 रुपए है इस तरह से ग्राहक को अंकित मूल्य पर कुछ छूट मिल रही है जिसके साथ वह कमीज को 200 रुपए में खरीच सकता है किसी वस्तो के अंकित मूल्य में दी जाने वाली छूट को बट्टा यानि डिसकाउंट कहते है क्या आप बता सकते हैं कि यहां बट्टा कितना है? सोचिए सोचिए चलिए हम बताते हैं हम अंकित मूल्य से विक्रय मूल्य को घटा कर बट्टा ग्याद करते हैं जैसे इस थिती में बट्टा बराबर अंकेत मूल्य 250 रुपे, रिंड विक्रे मूल्य 200 रुपे बराबर 50 रुपे अधिकतर बट्टा प्रतिशत की रूप में दिया हुआ होता है इसलिए हम इस थिती में बट्टे के प्रतिशत की गणना करेंगे चुकि बट्टा अंकित मूल्य पर है इसलिए हम अंकित मूल्य को आधार मानते हैं और बट्टा प्रतिशत में दर्शाते हैं यह हम इस प्रकार करते हैं जैसे यहां बटा प्रतिशत बराबर 50 बटे 250 गुणा 100 प्रतिशत बराबर 1 बटे 5 गुणा 100 प्रतिशत बराबर 20 प्रतिशत अब चलिए जानते हैं खरीदारी से संबंदित कर यानि टैक्स के बारे में हम तरह तरह की वस्तुएं खरीदते हैं क्या आपने खरीदारी के बिल को ठीक से देखा है आपने पाया होगा कि इस पर वस्तु के मूल्य के साथ कुछ अतिरिक्त मूल्य कर यानि टैक्स के रूप में लिया जाता है जैसे बिगरी कर यानि सेल्स टैक्स, वैट यानि वैल्यू एडिट टैक्स या माल और सेवा कर यानि गुड्स एंड सर्विसस टैक्स, जी एस्टी, इत्यादी यहाँ कर सरकार को चुकाया जाता है, जिसे सरकार स्वास्थ्य, शिक्षा जैसी सुविधाओं के लिए खर्च करती है अधिकतर करों को प्रतिशत के रूप में दर्शाया जाता है चलिए कुछ उधार्णों से सीखें कि इनकी गणना कैसे की जाती है सायली 300 रुपे की एक किताब खरीदती है यदि विक्री कर की दर 7 प्रतिशत है तो ग्याद कीजिए उसके द्वारे दुकांदर को कितनी धनराशी दी जाएगी यहाँ 300 रुपे किताब का विक्रय मूल्य है विक्री कर हमेशा वस्तू के विक्रय मूल्य पर लगता है और यह बिल की धनराशी में जोड दिया जाता है इस तरह से यहाँ 300 रुपे पर अतिरिक्त 7 प्रतिशत का विक्री कर लगेगा यानि कि विक्री कर बराबर 7 बटे 100 गुणा 300 बराबर 21 रुपे यानि कि 300 रुपे की किताब खरीदने पर 21 रुपे बिक्री कर लगेगा यानि कि बिल की देयराशी होगी क्रय मूल्य यानि कॉस्ट प्राइस धन बिक्री कर यानि सेल्स टैक्स बराबर 300 रुपे धन 21 रुपे बराबर 321 रुपे जुलाई 2017 से भारत सरकार ने माल और सेवा कर या GST लागू किया है यह कर माल की आपूर्ती यानि Supply of Goods या सेवा यानि Services या दोनों पर लगाया जाता है मान लीजिए एक दुकानदार ने 18,880 रुपए में एक टीवी बेचा जिसमें 18% GST सम्मिलित था पता कीजिए GST जोडने से पहले टीवी का मूल्य क्या था अठारा प्रतीशत का अर्थ है 18 बटे 100 यानि कि अगर हम टीवी का प्रारंभिक विक्रे मूल्य 100 रुपए माने तो इस पर 18 रुपए GST लगता है इस तरह से विक्रे मूल्य होगा 100 रुपए धन 18 रुपए बराबर 118 रुपए जब विक्रे मूल्य एक सो अठार रुपई है तब प्रारंभिक विक्रे मूल्य सो रुपई है इस तरह से जब विक्रे मूल्य एक रुपई होगा तब प्रारंभिक विक्रे मूल्य सो बटे एक सो अठार रुपई होगा इस तरह से जब विक्रे मूल्य 18,88 होगा तब प्रारंभिक विक्रे मूल्य होगा 100 बटे 118 गुणा 18,888 रुपए बराबर 100 गुणा 160 रुपए बराबर 16,000 रुपए इस तरह से GST जोडने से पहले टीवी का मूल्य था 16,000 रुपए आज हमने सीखा बट्टा और खरिदारी से संबंदित कर के बारे में अगली वीडियो में इनसे जुड़े कुछ मज़ेदार उधारनों को देखेंगे आज हम देखेंगे बट्टा और खरिदारी से संबंदित कर के कुछ मज़ेदार उधारन राहुल नय रेफ्रिजिरेटर खरेदने के लिए एक दुकान में गया वहां उसने देखा कि 20,000 रुपए अंकित मूल्य यानि मांक्ट प्राइस वाला रेफ्रिजिरेटर उसे 18,800 रुपए में मिल रहा है ग्याद कीजिए इस थिती में उसे कितने प्रतिशत पट्टा यानि डिसकाउंट मिल रहा होगा प्रश्न से हमें ये ग्याद होता है कि यहां अंकित मूल्य जिसे हम सूची मूल्य यानि मांक्ट प्राइस भी कहते हैं 20,000 रुपए है और विक्रे मूल्य यानि सलिंग प्राइस 18,800 रुपए है बट्टा ग्याद करने के लिए हम अंकित मूल्य में से विक्री मूल्य यानि कि विक्रे मूल्य यानि सलिंग प्राइस को खटाते हैं बट्टा बराबर अंकित मूल्य रिंड विक्रे मूल्य बट्टा बराबर 20,000 रुपए रिंड 18,800 रुपए इससे हमें बट्टा प्राप्त होता है 1200 रुपए अतहां अंकित मूल्य 20,000 रुपए पर 1200 रुपए बट्टा है तो क्या आप बता सकते हैं कि इस थिति में कितने प्रतिशत बटा दिया गया है, सोचिए सोचिए चलिए हम बताते हैं बट्टा बराबर कुल बट्टा बटे अंकित मूल्य गुणा सो प्रतिशत बट्टा अंकित मूल्य पर दिया जाता है इसलिए हम अंकित मूल्य को आधार मानेंगे बराबर बारा सो बटे बीस हजार गुणा सो प्रतिशत बराबर चो प्रतिशत अर्थात रेफ्रिच्रेटर के विक्रय मूल्य पर चो प्रतिशत का बट्टा दिया गया है अगला उदारण एक मूबाइल फोन का प्रारंभिक मूल्य पांच हजार आट सो रुपए है यदि रोहन इसे 12% GST यानि Goods and Services Tax GST सहीत खरीतता है तो रोहन को कुल कितना मूल्य चुकाना होगा यहां हमें दिया है कि मूबाइल फोन का प्रारंभिक मूल्य बराबर पांच हजार आट सो रुपए है और GST की दर बराबर 12% है हमें ग्याद करना है कि रोहन को कुल कितना मूल्य चुकाना होगा यानि कि हमें मोबाइल फोन का विक्राइ मूल्य यानि सलिंग प्राइस ग्याद करना होगा हम जानते हैं कि 12 प्रतिशत का अर्थ है 12 बटे 100 यानि कि अगर हम वस्तु का प्रारंपिक मूल्य 100 रुपए माने तो इस पर 12 रुपए जीस्टी लगता है इस तरह से विक्रै मूल्य होगा 100 रुपए जमा 12 रुपए बराबर 112 रुपए जब प्रारंभिक मूल्य 100 रुपय है तब विक्रे मूल्य 112 रुपय है इस तरह से जब प्रारंभिक मूल्य 1 रुपय होगा तब विक्रे मूल्य 112 बटे 100 रुपय होगा इस तरह से जब प्रारंभिक मूल्य 5,800 रुपई होगा तब विक्रे मूल्य होगा 112 पटे 100 रुपई गुणा 5,800 बराबर 112 गुणा 58 बराबर 6,496 रुपई इस तरह से GST जोड़ने के बाद रोहन को मूबाइल फोन का कुल मूल्य 6,496 रुपई चुकाना होगा अगला उदाहरन मनीशा अलमारी खरीद ने एक दुकान में गई दुकान में उसे एक अलमारी बहुत पसंद आई अलमारी का अंकित मूल्य 6,500 रुपई था लेकिन दुकान उस पर 7 प्रतिशत बट्टा दे रही थी यदि विक्री कर के दर 8 प्रतिशत हो तो बिल की देयराशी ग्यात कीजिए ध्यान रहे विक्री कर हमेशा वस्तु के विक्रय मूल्य पर लगता है जरा सोचिए क्या यहां 6,500 रुपई विक्रय मूल्य है चलिए हम बताते हैं यहां 6,500 रुपई अंकित मूल्य है विक्रय मूल्य प्राप्त करने के लिए हमें अंकित मूल्य से बट्टा घटाना होगा यहां हमें बत्टा प्रतिशत में दिया है तो चलिए पहले ग्यात करें यहां बत्टा कितना दिया जाएगा बत्टा बराबर अंकित मूल्य का 7 प्रतिशत बराबर 7 बटे 100 गुणा 6,500 बराबर 455 रुपई इस तरह से विक्रे मूल्य बराबर अंकित मूल्य रिन बट्टा बराबर 6,500 रुपई रिन 455 रुपई बराबर 6,045 रुपई चुकि विक्रे मूल्य 6,045 रुपई पर बिक्री कर 8 प्रतिशत लगता है इसलिए बिक्री कर बराबर 6,045 का 8 प्रतिशत बराबर 8 प्रते 100 गुणा 6,045 बराबर 483.60 रुपई इस तरह से बिल की देयराशी बराबर विक्रे मूल्य जमा बिक्री कर बराबर 6,045 रुपई जमा 483.60 रुपई बराबर 6,528.60 रुपई इसलिए अलमारी खरीदने के लिए मनिशा को 6,528.60 रुपई चुकाने होंगे आज हमने देखे बट्टा और खरीदारी से संबंधित करके कुछ मज़िदार उदाहरण अगले वीडियो में हम देखेंगे इस से संबंधित कुछ मिथ्याधारणाए एवं साधारण कलतिया आज हम देखेंगे पट्टा और खरीदारी से संबंधित करके कुछ मज़िदार उदाहरण राहुल नय रेफ्रिजरेटर खरेदने के लिए एक दुकान में गया वहां उसने देखा कि 20,000 रुपए अंकित मूल्य यानि मांक्ट प्राइस वाला रेफ्रिजरेटर उसे 18,800 रुपए में मिल रहा है ग्याद कीजिए इस थिती में उसे कितने प्रतिशत पट्टा यानि डिसकाउंट मिल रहा होगा प्रश्न से हमें ये ग्याद होता है कि यहां अंकित मूल्य जिसे हम सूची मूल्य यानि मांक्ट प्राइस भी कहते हैं 20,000 रुपए है और विक्रे मूल्य यानि सलिंग प्राइस 18,800 रुपए है बट्टा ग्याद करने के लिए हम अंकित मूल्य में से विक्री मूल्य यानि की विक्रे मूल्य यानि सलिंग प्राइस को खटाते हैं बट्टा बराबर अंकित मूल्य रिंड विक्रे मूल्य बट्टा बराबर 20,000 रुपए रिंड 18,800 रुपए इससे हमें बट्टा प्राप्थ होता है 1,200 रुपए अतहां अंकित मूल्य 20,000 रुपए पर 1200 रुपए बट्टा है तो क्या आप बता सकते हैं कि इस थिती में कितने प्रतिशत बट्टा दिया गया है? सोचिए सोचिए चलिए हम बताते हैं बट्टा बराबर कुल बट्टा बटे अंकित मूल्य गुणा सो प्रतिशत बट्टा अंकित मूल्य पर दिया जाता है इसलिए हम अंकित मूल्य को आधार मानेंगे बराबर 1200 बटे 20,000 गुणा 100 प्रतिशत बराबर 6 प्रतिशत अर्थात रेफ्रिचरेटर के विक्रई मूल्य पर 6 प्रतिशत का बट्टा दिया गया है अगला उदारन एक मोबाइल फोन का प्रारमभिक मूल्य 5,800 रुपए है यदि रोहन इसे 12% GST यानि Goods and Services Tax GST सहीत खरीतता है तो रोहन को कुल कितना मूल्य चुकाना होगा यहां हमें दिया है कि मोबाइल फोन का प्रारमभिक मूल्य बराबर 5,800 रुपए है और GST की दर बराबर 12% है हमें ग्याद करना है कि रोहन को कुल कितना मूल्य चुकाना होगा यानि कि हमें मोबाइल फोन का विक्राय मूल्य यानि सलिंग प्राइस ग्यात करना होगा हम जानते हैं कि 12 प्रतिशत का अर्थ है 12 बटे 100 यानि कि अगर हम वस्तु का प्रारंपिक मूल्य 100 रुपए माने तो इस पर 12 रुपए GST लगता है इस तरह से विक्राय मूल्य होगा 100 रुपए जमा 12 रुपए बराबर 112 रुपए जब प्रारंपिक मूल्य 100 रुपए है तब विक्राय मूल्य 112 रुपए है इस तरह से जब प्रारंपिक मूल्य 1 रुपय होगा तब विक्राय मूल्य 112 बटे 100 रुपए होगा इस तरह से जब प्रारंभिक मूल्य 5,800 रुपई होगा तब विक्रे मूल्य होगा 112 पटे 100 रुपई गुणा 5,800 बराबर 112 गुणा 58 बराबर 6,496 रुपई इस तरह से GST जोडने के बाद रोहन को मूबाइल फोन का कुल मूल्य 6,496 रुपई चुकाना होगा अगला उदाहरण मनीशा अलमारी खरीद ने एक दुकान में गई दुकान में उसे एक अलमारी बहुत पसंद आई अलमारी का अंकित मूल्य 6,500 रुपई था लेकिन दुकान उस पर 7 प्रतिशत बट्टा दे रही थी यदि विक्री कर की दर 8 प्रतिशत हो तो बिल की देयराशी ग्यात कीजिए ध्यान रहे विक्री कर हमेशा वस्तु की विक्रय मूल्य पर लगता है जरा सोचिए क्या यहां 6,500 रुपई विक्रय मूल्य है चलिए हम बताते है यहां 6,500 रुपई अंकित मूल्य है विक्रय मूल्य प्राप्त करने के लिए हमें अंकित मूल्य से बट्टा घटाना होगा यहां हमें बत्टा प्रतिशत में दिया है तो चलिए पहले ग्यात करें यहां बत्टा कितना दिया जाएगा बत्टा बराबर अंकित मूल्य का 7 प्रतिशत बराबर 7 बटे 100 गुणा 6,500 बराबर 455 रुपई इस तरह से विक्रे मूल्य बराबर अंकित मूल्य रिन बट्टा बराबर 6,500 रुपई रिन 455 रुपई बराबर 6,045 रुपई चुकि विक्रे मूल्य 6,045 रुपई पर बिक्री कर 8 प्रतिशत लगता है इसलिए बिक्री कर बराबर 6,045 का 8 प्रतिशत बराबर 8 पटे 100 गुणा 6,045 बराबर 483.60 रुपई इस तरह से बिल की देयराशी बराबर विक्रे मूल्य जमा बिक्री कर बराबर 6,045 रुपई जमा 483.60 रुपई बराबर 6,528.60 रुपई इसलिए अलमारी खरीदने के लिए मनिशा को 6,528.60 रुपई चुकाने होंगे आज हमने देखे बट्टा और खरीदारी से संबंधित करके कुछ मज़िदार उदाहरण अगले वीडियो में हम देखेंगे इस से संबंधित कुछ मिथ्याधारणाए एवं साधारण कलतिया आज हम सिखेंगे लाप और हानी रोहित ने 90 रुपई की एक गेंद खरीदी वह मूल्य जिस पर कोई वस्तु खरीदी जाती है उसे हम क्रे मूल्य यानी कॉस्ट प्राइस कहते हैं जिसे हम संशेप में सीपी से निरुपित करते हैं इस तरह से यहाँ रोहित के लिए क्रे मूल्य हुआ 90 रुपई रोहित ने गेंद 120 रुपई में वरुन को बेच दी वह मूल्य जिस पर कोई वस्तू बेची जाती है उसे हम उसका विक्रय मूल्य यानि सेलिंग प्राइस कहते हैं जिसे हम संशेप में SP से निरुपित करते हैं जैसे यहां रोहित ने 120 रुपए में गेंद को पेच दिया इसलिए रोहित के लिए 120 रुपए गेंद का विक्रय मूल्य हुआ रोहित से यह गेंद वरुण ने खरीदी तो वरुण के लिए 120 रुपए क्या क्रय मूल्य है या विक्रय मूल्य सोचिए सोचिए बिल्कुल सही चुकि वरुण ने गेंद 120 रुपए में खरीदी है इसलिए वरुण के लिए यह क्रै मूल्य होगा इस लेंदेन में रुहित ने गेंद का मूल्य यानि 90 रुपए तो वसूल कर लिये है लेकिन साथ में उसे कुछ अतिरिक्त धनराशी भी प्राप्त होई है इस अतिरिक्त धनराशी को हम लाभ यानि प्रॉफिट कहते हैं जब भी विक्रै मूल्य क्रै मूल्य से अधिक हो तो उस थिती में व्यक्ति को लाभ होता है यहां लाब विक्रे मूल्य से क्रे मूल्य को घटा कर प्राप्त किया जाता है जैसे यहां लाब बराबर 120 रुपए, रिंड 90 रुपए, बराबर 30 रुपए यहां इसका अर्थ है, रोहित ने 90 रुपए खर्च किये, जिस पर उसे 30 रुपए का लाब हुआ यहां 90 रुपए क्रे मूल्य पर 30 रुपए का लाब है, यानि कि 1 रुपए क्रे मूल्य पर 30 बटे 90 का लाब होगा, यानि कि 1 बटे 3 रुपए का इसी तरह हम कह सकते हैं कि 100 रुपए क्रे मूल्य पर रोहित को 1 बटे 3 गुणा 100 बराबर 33.33 रुपए का लाब होगा प्रती 100 रुपई के क्रैमूल्य पर प्राप्थ लाभ को हम लाभ प्रतिशत कहते हैं यानि कि इस लेंदेन में रोहित को 33.3 प्रतिशत का लाभ होगा लाभ प्रतिशत हमेशा क्रैमूल्य पर प्राप्थ होता है इसलिए क्रैमूल्य को आधार लेकर हम लाप प्रतिशत के लिए सूत्र लिखते हैं लाप प्रतिशत बराबर लाप बटे क्रैमूल्य गुणा 100 प्रतिशत अब चलिए लेंदेन की एक दूसरी स्थिती देखे मान लीजिए रोहित ने 90 रुपय में वस्तु खरीत तो ली लेकिन कुछ कारणवश उसे वह वस्तु 54 रुपय में पेचनी पड़ी इस तरह से यहां क्रैमूल्य है 90 रुपय और विक्रैमूल्य है 54 रुपय अब जड़ा सोचिये क्या इस स्थिती में रोहित को लाब होगा सोचिये सोचिये बिलकुल नहीं चुकि इस लेंदेन में वस्तु का क्रैमूल्य भी पूरी तरह से वसूल नहीं हुआ है इसलिए यहां रोहित को लाब नहीं होगा बलकि हानी यानि लॉस होगी जब विक्रय मूल्य क्रय मूल्य से कम हो तो उस लेंदेन में हानी होती है यह हानी क्रय मूल्य से विक्रय मूल्य को घटा कर प्राप्त की जाती है अब जरा सोचिए हम हानी प्रतिशत कैसे प्राप्त कर सकते हैं सोचिए सोचिए लाव की तरह हानी भी क्रैमूल्य पर ही प्राप्थ होती है इसलिए हानी के लिए भी आधार क्रैमूल्य ही है इस समझ से हानी प्रतिशत के लिए हम सूत्र लिखते हैं हानी प्रतिशत बराबर हानी बटे क्रैमूल्य गुणा 100 प्रतिशत यहां हानी प्रतिशत बराबर 36 बटे 90 गुणा 100 प्रतिशत बराबर 2 बटे 5 गुणा 100 प्रतिशत बराबर 40 प्रतिशत यानि कि इस लेंदेन में रोहित को 40 प्रतिशत की हानी हुई है तो आज हमने सीखा लाभ और हानी अगले वीडियो में इन से जुड़े कुछ मसेदार उधारण देखेंगे आज हम देखेंगे लाभ और हानी से संबंधित उधारण मीना ने 20 पैंसिले 5 रुपई की दर से और 40 पैंसिले 4 रुपई की दर से खरी दी कुल पैंसिलों में से उसने 54 पैंसिलों को 4 रुपई की दर से और 6 पैंसिलों को 3 रुपई की दर से बेच दिया लाब यानि प्रोफिट अथ्वा हानी यानि लॉस प्रतिशत ग्याद कीजिए सबसे पहले हमें खरीदी गई सभी पैंसिलों का क्रैमूल्य यानि कॉस्ट प्राइस या सीपी ग्याद करना होगा कुल क्रैमूल्य बराबर पांच रुपे की दर से खरीदी गई 20 पैंसिलों का क्रैमूल्य धन 4 रुपे की दर से खरीदी गई 40 पैंसिलों का क्रैमूल्य बराबर 100 रुपे धन 160 रुपे बराबर 260 रुपे इसी तरह अब हम मीना ने बेची हुई पैंसिलों का कुल विक्रे मूल्य यानी सलिंग प्राइस या स्वी ग्याद करेंगे इहां हम देखते हैं कि कुल विक्रे मूल्य क्रे मूल्य से कम है इसलिए हम कह सकते हैं कि इस स्थिती में मीना को हानी होगी यानि लॉस होगा चुकी हानी बराबर क्रय मूल्य रिंड विक्रय मूल्य बराबर 260 रुपय रिंड 234 रुपय बराबर 26 रुपय चुकी हानी प्रतिशत बराबर हानी बटे क्रय मूल्य गुणा 100 प्रतिशत बराबर 26 बटे 260 गुणा 100 प्रतिशत बराबर 10 प्रतिशत यानि मीना को 10 प्रतिशत की हानी हुई है अगला उदहरन एक दुकांदार ने एक घड़ी 1225 रुपए में बेची जिस पर उसे 15 प्रतिशत का लाब हुआ ज्यात कीजिए घड़ी का क्रेमोल्य क्या होगा वीडियो रोक कर आप इसका जवाब पता करने का प्रयास कीजिए अब चलिए हम बताते हैं यहां दुकांदार ने घड़ी को 1225 रुपए में बेचा है यानि की घड़ी का विक्रेमोल्य यानि सेलिंग प्राइस 1225 रुपए है उसे 15 प्रतिशत का लाब हुआ है हमें ग्यात है कि लाब प्रतिशत बराबर लाब बटे क्रेमोल्य गुणा 100 प्रतिशत और लाब बराबर विक्रेमोल्य यानि क्रेमोल्य इसलिए हम कह सकते हैं कि लाब प्रतिशत बराबर विक्रेमोल्य यानि क्रेमोल्य बटे क्रेमोल्य गुणा 100 प्रतिशत बराबर विक्रैमूल्य बटे क्रैमूल्य रिन एक गुणा 100 प्रतिशत इस तरह से 15 प्रतिशत बराबर 1225 बटे क्रैमूल्य रिन एक गुणा 100 प्रतिशत इसे हम इस प्रकार हल करेंगे यानि की 15 बटे 100 बराबर 1225 बटे क्रैमूल्य रिन एक यानि कि 15 बटे 100 धन 1 बराबर 1225 बटे क्राय मूल्य यानि कि 115 बटे 100 बराबर 1225 बटे क्राय मूल्य इस तरह से क्राय मूल्य बराबर 1225 गुणा 100 बटे 115 यानि कि क्राय मूल्य बराबर 1065.2 रुपय इस तरह से घड़ी का क्रय मूल्य एक हजार पैंसट दश्मलव दो दो रुपई है इस प्रश्न को आप अन्य आसान विधी जिसे एकिक विधी भी कहते हैं से हल कर सकते हैं जिसे हम अगले वीडियो में देखेंगे तो आज हमने देखें लाप और हानी से संबंधित उधारन अगले वीडियो में देखेंगे इनसे जुड़ी कुछ मिध्याधारनाएं और गल्तियां आज हम देखेंगे लाप और हानी से संबंधित कुछ मिध्याधारनाएं और कुछ गल्तियां मिध्याधारना एक निम्नलिखित कथन सत्य है या असत्य पहचान ये वस्तो का विक्रय मूल्य यानि सेलिंग प्राइस या स्पी उसके क्रय मूल्य यानि कॉस्ट प्राइस या सीपी से हमेशा अधिक होता है कुछ बच्चों के मिध्याधारना होती है कि वस्तो का विक्रय मूल्य उसके क्रय मूल्य से हमेशा अधिक होता है लेकिन यह गलत समझ है इसलिए ऑप्षिन एक गलत जवाब है वस्तो का विक्रय मूल्य उसके क्रय मूल्य के बराबर या कम भी हो सकता है यदि SP CP से बढ़ा है तब लाब यानि प्रॉफिट होता है यदि SP CP से छोटा है तब हानी यानि लॉस होता है यदि SP बराबर CP है तब न तो लाब होता है नहीं हानी इसलिए Option 2 सही जवाब है मिध्याधारणा 2 संगीता ने कुछ खेल का सामान 2000 रुपए में खरीदा उसने यह सामान एक पाटशाला को 2500 रुपए में बेच दिया ग्यात कीजिए कि संगीता को इस व्यवहार में कितने प्रतीशत लाब हुआ कुछ बच्चे सोचते हैं कि लाब या हानी प्रतीशत वस्तो के विक्रह मूल्य पर ज्यात किये जाते हैं इसलिए वे लाब या हानी प्रतीशत निकालते समय गलत सूत्र का प्रयोग करते हैं वे लिखते हैं लाब प्रतीशत बराबर लाब पटे विक्रह मूल्य गुणा 100 या हानी प्रतीशत बराबर हानी पटे विक्रह मूल्य गुणा 100 बराबर 500 रुपय प्राप्त करते हैं लेकिन प्रतीशत प्राप्त करते समय वे सूत्र इस प्रकार लिखते हैं इस चूत्र में संख्यावं को रखकर वे इसे इस प्रकार हल करते हैं इससे उन्हें लाब 20 प्रतिशत प्राप्थ होता है जोकि एक गलत जवाब है इसलिए option एक गलत जवाब है ध्यान रहे लाब हो या हानी वस्तो के क्रय मूल्य पर प्राप्थ होती है इसलिए आधार हमेशा क्रय मूल्य होता है क्रयमूल्य गुणा 100 बराबर 500 बटे 2000 गुणा 100 बराबर 25 प्रतिशत इसलिए option 2 सही जवाब है अब चलिए कुछ गलतियां देखे सवाल एक दुकानधार 40 वस्तुएं 2800 रुपए में खरीदता है वह उन्हें 16 प्रतिशत लाब पर बेच देता है ज्यात कीजिए वस्तुएं का विक्रयमूल्य क्या होगा बच्चे सवाल में दे गई जानकारी को ठीक से समझ नहीं पाते तथा वे उनका प्रयोग कैसे करना है यह भी समझ नहीं पाते इस कारण वे कुछ गलतियां करते हैं आईए इन्हें समझे गलती एक कुछ बच्चे सवाल को ठीक से नहीं समझते यहां 40 वस्तुओं का क्रयमूल्य दिया है लेकिन वे सोचते हैं कि 40 वस्तुओं का क्रयमूल्य बराबर 40 गुणा 2,800 रुपए बराबर 1,12,000 रुपए है यह एक गलत समझ है गलती दो दिया गया है क्रयमूल्य बराबर 2,800 रुपए और लाब प्रतीशत बराबर 16 प्रतीशत बराबर 16 बटे 100 विक्रयमूल्य ग्याद करने के लिए क्रयमूल्य और लाब का योग किया जाता है ऐसा करने के लिए कुछ बच्चे लाभ प्रतीशत को ही क्रै मूल्य में जोडते हैं इसलिए उन्हें विक्रै मूल्य बराबर 2,800 रुपए धन 16 बटे 100 बराबर 2,8,016 बटे 100 रुपए प्राप्त होता है जो कि गलत है ध्यान रहे विक्रे मूल्य क्रे मूल्य में लाव जोड़कर प्राप्थ होता है इसलिए हमें प्रतिशत में दिये लाव को वास्तविक लाव में परिवर्थित करना अवश्यक है यहाँ 16 प्रतिशत लाब हमें बताता है कि प्रतिक 100 रुपय क्रैमुल्य पर 16 रुपय लाब है इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जब क्रैमुल्य एक होगा तब लाब 16 पटे 100 रुपय होगा इस तरह से जब क्रय मूल्य 2,800 रुपई होगा तब लाब होगा 16 बटे 100 गुणा 2,800 रुपई यानि की 448 रुपई इसलिए विक्रय मूल्य होगा 2,800 रुपई धन 448 रुपई बराबर 3,248 रुपई तो आज हमने देखी लाब और हानी से संबंधत कुछ मिध्या धानाए और कुछ गल्तियाँ आज हम सीखेंगे ब्याज के बारे में ऐसी कई स्थितिया है जब हमें हमारे पास जितनी धनराशी है उससे अधिक धनराशी की आवशक्ता होती है जैसे किसी व्यापारी को नया व्यापार शुरू करने के लिए दुकानदार को नया सामान खरीदने के लिए किसान को नय बीच एवं खेती का सामान खरीदने के लिए उनके पास परियाप धनराशी नहीं होती ऐसी स्थिति में वे बैंक, डागघर जैसी संस्था या किसी व्यक्ती से धनराशी उधार लेते हैं उधार ली जाने वाली या दी जाने वाली धनराशी को हम मूलधन यानि प्रिंसिपल कहते हैं धनराशी उधार देने वाला यानि लेंडर और उधार लेने वाला यानि बोरोवर कुछ शर्तों पर सहमत होते हैं जैसे लोटाते समय मूलधन के साथ कितनी अतिरिक धनराशी लोटानी होगी? इत्यादी. इस अतिरिक धन को हम ब्याज यानि इंट्रेस्ट कहते हैं. ब्याज अक्सर निश्चित समय के लिए मूलधन के प्रतिशत के रूप में दिया जाता है. जैसे 12 प्रतिशक प्रतिवर्ष का अर्थ है, मूलधन के प्रतेक 100 रुपए पर एक वर्ष के लिए 12 रुपए ब्याज होगा मूलधन और ब्याज को जोड़कर लोटाने की कुल धनराशी को मिश्रधन यानि अमाउंट कहा जाता है जब हम बैंक में धनराशी जमा करते हैं, तो बैंक भी हमें इस पर कुछ ब्याज देती है, जो की समय और ब्याज की दर पर निर्भर करता है जब हम ब्याज की बात करते हैं तो ये दो प्रकार के होते हैं साधारण ब्याज याने Simple Interest और चक्रवृद्धे ब्याज याने Compound Interest पिछली कक्षा में हमने साधारण ब्याज के बारे में समझा चलिए इसका पुनह अवलोकन करे मान लीजिए हम ब्याइंग से 1000 रुपए 2 वर्ष के लिए 10 प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर से उधार लेते हैं चलिए इस थिती में साधारण ब्याज की धनराशी कितनी होगी यहां पता करें यहां ब्याज की दर 10 प्रतिशत वार्षिक है याने की 100 रुपए पर एक वर्ष के लिए ब्याज 10 रुपए है इस तरह से एक रुपए पर एक वर्ष के लिए ब्याज 10 बटे 100 रुपए होगा इसी तरह 1000 रुपए पर एक वर्ष के लिए ब्याज 10 बटे 100 रुपए गुणा 1000 बराबर 100 रुपए होगा चुकि एक वर्ष के लिए साधारन ब्याज 100 रुपए है इसलिए 2 वर्ष के लिए ब्याज होगा 2 गुणा 100 रुपए बराबर 200 रुपए साधारण ब्याज हम I बराबर P गुणा R गुणा T बटे 100 इस सूत्र से भी प्राप्त कर सकते हैं जहां I साधारण ब्याज है, P मूलधन है, R ब्याज की दर और T समय है इस तरह से I बराबर 1000 रुपए गुणा 10 बटे 100 गुणा 2 बराबर 200 रुपए है इस तरह से व्यापारी द्वारा लोटाए जाने वाला मिश्रधन ए होगा, मूलधन धन ब्याज बराबर 1000 रुपए धन 200 रुपए बराबर 1200 रुपए तो आज हमने सीखा ब्याज के बारे में, अगले वीडियो में हम सीखेंगे चक्रवृद्धी ब्याज पिछले वीडियो में हमने सीखा ब्याज क्या है, साथ ही साथ हमने साधरण ब्याज का भी अवलोकन किया चलिए आज चक्रवृद्धी ब्याज को समझे साधरण ब्याज मूलधन पर प्राप्त किया जाता है और वह प्रत्यक वर्ष के लिए समान होता है जबकि चक्रवृद्धी ब्याज यानि कमपाउंड इंट्रेस्ट जिसे संक्षेप में CI कह सकते हैं पिछले वर्ष की कुलराशी पर प्राप्त किया जाता है इस तरह से चक्रवृद्धी ब्याज वर्ष दर वर्ष बढ़ता जाता है चलिए इसे एक उधारण से समझे मान लीजे हमने बैंक से हजार रुपए दो वर्ष के लिए दस प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर से उधार लिए लेकिन इस बार हमने इन्हें चक्रवृद्धी ब्याज पर लिए पहले हम एक वर्ष के अंत में कितनी धनराशी होगी यहाँ ग्याद करेंगे व्याज प्राप्त करने के लिए हम इस सूत्र का प्रयोग करेंगे SI बराबर P गुणा R गुणा T बटे 100 यहाँ पहले वर्ष का मूलधन P1 है 1000 रुपए व्याज की दर R है 10 प्रतिशत और समय T है एक वर्ष इस तरह से पहले वर्ष का व्याज SI1 होगा 1000 रुपए गुणा 10 गुणा 1 बटे 100 बराबर 100 रुपए इस तरह से पहले वर्ष के अंत में मिश्रधन A1 होगा मूलधन P1 धन पहले वर्ष का व्याज SI1 बराबर 1000 रुपए धन 100 रुपए बराबर 1100 रुपए अब चलिए दूसरे वर्ष का ब्याज प्राप्त करे साधारण ब्याज के संदर्भ में प्रत्यक वर्ष के लिए मूलधन समान होता है लेकिन चक्रवृत्य ब्याज के संदर्भ में पिछले वर्ष के कुलधन राशी पर ब्याज का आकलन किया जाता है यानि यहां पहले वर्ष का मिश्रधन A1 दूसरे वर्ष के लिए मूलधन P2 होगा इस तरह से दूसरे वर्ष का साधरन ब्याज होगा SI2 बराबर 1100 रुपए गुणा 10 गुणा 1 बटे 100 बराबर 110 रुपए इस तरह से दोनों वर्षों का चक्रवृत्य ब्याज CI होगा SI1 धन SI2 बराबर 100 रुपए धन 110 रुपए बराबर 210 रुपए यहां दो वर्ष बाद मिश्रधन होगा दूसरे वर्ष का मूलधन P2 धन दूसरे वर्ष का ब्याज SI2 बराबर 1100 रुपए धन 110 रुपए बराबर 1210 रुपए यहां हम P2 को P1 धन SI1 लिख सकते हैं इसलिए A2 बराबर P1 धन SI1 धन SI2 याने कि A2 बराबर P1 धन CI इस प्रकार भी लिखा जा सकता है इस तरह से अब अगर हम दूसरे वर्ष के मिश्रधन A2 से मूलधन को घटाते हैं तो इससे भी हमें चक्रवृद्धी ब्याज CI प्राब्थ होगा याने कि CI बराबर 1210 रुपए रिन 1000 रुपए बराबर 210 रुपए इस तरह से हम अलग-अलग प्रकार से चक्रवृद्धी ब्याज प्राब्थ कर सकते हैं चक्रवृद्धी ब्याज प्राब्थ करने के लिए हम A बराबर P कोश्ठक में एक धन आर बटे 100 कोश्ठक की घात N इस सूत्र का प्रयोग करते हैं इस सूत्र में P मूलधन, R ब्याज की दर और N समय अवधी को दर्शाते हैं। 1210 रुपए, रिन 1000 रुपए, बराबर 210 रुपए है। इस सूत्र के बारे में हम अगले वीडियो में जानेंगे। तो आज हमने सीखा चक्रवृत्री ब्याज के बारे में। अगले वीडियो में चक्रवृत्री ब्याज के लिए सूत्र ग्याद करेंगे। चक्रवृत्य ब्याज के लिए सूत्र प्राप्त करेंगे पिछले वीडियो में हमने चक्रवृत्य ब्याज के बारे में जाना चलिए अब चक्रवृत्य ब्याज के लिए सूत्र ग्याद करें मान लीजिए मूलधन P1 दो वर्ष के लिए आर प्रतीशत वार्षिक ब्याज की दर से उधार लिया जाता है चलिए इस पर चक्रवृत्य ब्याज ग्याद करें पहले वर्ष के लिए SI1 बराबर P1 गुणा R गुणा 1 बटे 100 बराबर P1 गुणा R बटे 100 होगा और मिश्रधन A1 बराबर P1 धन SI1 होगा याने कि P1 धन P1 गुणा R बटे 100 बराबर P1 कोश्ठक में 1 दन R बटे 100 होगा इस तरह से पहले वर्ष के अंत में मिश्रधन होगा A1 बराबर P1 कोश्ठक में 1 दन R बटे 100 यह मिश्रधन दूसरे वर्ष के लिए मूल धन होगा यानी P2 बराबर A1 बराबर P1 कोश्ठक में 1 दन R बटे 100 दूसरे वर्ष के लिए SI2 बराबर P2 गुणा R बटे 100 है P2 के लिए हम P1 कोश्ठक में 1 दन R बटे 100 लिख सकते हैं इसलिए SI2 बराबर P1 कोश्ठक में 1 दन R बटे 100 गुणा R बटे 100 इसी के साथ हमें प्राप्त होगा SI2 बराबर P1 गुणा R बटे 100 गुणा कोश्ठक में 1 दन R बटे 100 और दूसरे वर्ष्ट के अंत में कुल मिश्रधन A2 होगा, P2 धन SI2 हम P2 और SI2 के मान इस प्रकार लिखेंगे यहां अगर हम P1 कोष्ठक में एक धन आरबटे 100 उभैनिश्ट लेते हैं तो हम लिख सकते हैं A2 बराबर P1 कोष्ठक में एक धन आरबटे 100 गुणा कोष्ठक में एक धन आरबटे 100 याने कि P1 कोष्ठक में एक धन आरबटे 100 कोष्ठक की घात 2 हम देखते हैं कि पहले वर्ष के मिश्रधन याने अमाउंट में एक धन आरबटे 100 की घात 1 है दूसरे वर्ष के मिश्रधन में कोष्ठक की घात 2 है तो क्या अब हम बता सकते हैं अगर हमें तीसरे वर्ष का मिश्रधन ग्याद करना होगा तो सूत्र क्या बनेगा? सोचे सोचे बिल्कुल सही सूत्र होगा इसी तरह हमें समय अवदी N वर्ष के लिए मिश्रधन ग्याद करना होगा तो हम सूत्र लिख सकते हैं AN बराबर P1 कोष्ठक में एक धन आरबटे सो कोष्ठक की घात N साधारण तह इसे ही हम लिख सकते हैं A बराबर P कोष्ठक में एक धन आरबटे सो कोष्ठक की घात N जहां P प्रारंभिक मूलधन है और A मिश्रधन है अब हम समय अवधी के समाप्त होने पर प्राप्थ मिश्रिधन से पहले वर्ष के मूलधन को घटा कर चक्रवृद्धी ब्याज ग्याद कर सकते हैं CI बराबर A रिण P अब मान लीजिए हमने P बराबर 5000 रुपए R बराबर 10 प्रितिशत वार्षिक दर और N बराबर 2 वर्ष लेकर चक्रवृद्धी ब्याज प्राप्त करना हो तो यह हम सूत्र के प्रयोग से ग्याद कर सकते हैं A बराबर P कोश्ठक में एक धन आर बटे 100 कोश्ठक की घात N बराबर 5000 रुपए गुणा कोश्ठक में एक धन 10 बटे 100 कोश्ठक की घात 2 बराबर 6,050 रुपए अब CI बराबर A रिंड P बराबर 6,050 रुपए रिंड 5,000 रुपए बराबर 1,050 रुपए हैं इस तरह आप सूत्र से चक्रवृद्धी ब्याज प्राप्त कर सकते हैं तो आज हमने चक्रवृद्धी ब्याज के लिए सूत्र प्राप्त किया अगले वीडियो में कुछ उधारणों से चक्रवृद्धी ब्याज के बारे में और अच्छे से जानेंगे हम देखेंगे चक्रवृद्धी ब्याज से संबंदित कुछ उधारण साक्षी ने एक बैंक से आठ प्रतिशत की वार्षिक दर से देड़ वर्ष की अवधी के लिए एक लाख रुपए उधार लिए यदि ब्याज यानि इंट्रेस्ट का सियोजन अर्धवार्षिक होता है तो चक्रवृद्धी ब्याज ग्याद कीजिए इस उधारण में हमें चक्रवृद्धी ब्याज अर्धवार्षिक सेयोजित किया जाता है यहां महत्वपूर्ण जानकारी दी है इसका अर्थ यह है कि प्रतेक आधे वर्ष के लिए ब्याज की गणना की जाती है अगले 6 महिने का मूलधन प्राप्त करने के लिए पुराने 6 महिनों के मूलधन और प्राप्त ब्याज का योग किया जाता है इस तरव वह समय अवधी जिसके पश्चात प्रतेक बार नया मूलधन बनाने के लिए ब्याज को पिछले मूलधन में जोड़ा जाता है रुपा रुपांतरण अवधी होती है . ऐसी सित्यों में अर्दवर्षिक दर, वर्षिक दर की आधी ली जाती है इस तरह से यहां देड़ वर्ष में 3.0 रुपांतरण अवधी होगी और अर्दवर्षिक दर 8 प्रतिशत, विभाजद 2, बराबर, 4 प्रतिशत होगी अब चलिए इस सवाल को हल करें पहले हम चक्रवृत्धि ब्याज CI के संधर्ब में मिश्रधन प्राप्त करेंगे मिश्रधन का सूत्र है A बराबर P गुणा कोश्टक में एक धन आर बटे सो कोश्टक की घात N यहां मूलधन P बराबर एक लाक रुपए है ब्याज की दर 4% अर्धवार्शिक और रुपांदरन अवधी N बराबर 3 है इसलिए A बराबर एक लाक रुपए गुणा कोश्टक में एक धन चार बटे सो कोश्टक की घात 3 है इससे हल करने पर हमें प्राप्त होगा A बराबर 1,12,486.40 रुपए चुकि C i बराबर A रिन P है इसलिए C i बराबर 1,12,486.40 रुपए रिन 1,00,000 रुपए बराबर 1,486.40 रुपए है यानि कि साक्षी को देड़ साल बाद 1,12,486.40 रुपई इतनी धनराशी प्राप्त होगी जिसमें चक्रवृद्धी ब्याज होगा 12,486.40 रुपई एक शहर की जनसंख्या वर्ष 2000 में 51,200 थी यदि इसमें 12.5 प्रतिशत के वार्शिक दर से वृद्धी होती है तो तीन साल बाद उस शहर की जनसंख्या क्या होगी? यहाँ प्रतिक वर्ष जनसंख्या में 12.5 प्रतिशत के वृद्धी होती है चलिए इसका अर्थ समझें यदि हम 2000 के जनसंख्या को ए माने तो एक वर्ष बाद जनसंख्या एधन एकी 12.5 प्रतिशत होगी यहाँ नई जनसंख्या फिर से 12.5 प्रतिशत बढ़ेगी इस तरह से यहाँ हम कह सकते हैं कि जनसंख्या संयोजित रूप से बढ़ रही है ऐसी स्थिती में हम चक्रवृद्धी ब्याज के सूत्र की सायता से तीन साल बाद की जनसंख्या ग्याद कर सकते हैं यहाँ P बराबर 51,200, R बराबर 12.5 प्रतिशत और N बराबर 3 है A बराबर P गुना कोश्ठक में एक धन, R बटे 100, कोश्ठक की घात N सूत्र में संख्या रखकर और संक्रियाओं को सरल कर हमें परिणाम प्राप्त होगा 72,900 विडियो रोक कर संक्रियाओं को कैसे सरल किया है जरूर देखे इस तरह से तीन साल बाद शहर के जनसंख्या होगी 72,900 तो आज हमने देखे चक्रवृत्धी ब्याद से संबंदित कुछ उधारन अगले वीडियो में इन से जुड़े कुछ मिथ्याधारनाओं को दूर करेंगे मिथ्याधारना एक दिया हुआ कथन सत्य या असत्य है पहचान ये ब्याज की राशी मूलधन यानि प्रिंसिपल से कभी बड़ी नहीं हो सकती कुछ पच्चे यह सोचते हैं कि ब्याज यानि इंट्रेस्ट की राशी मूलधन से कभी बड़ी नहीं हो सकती लेकिन यह एक मिध्याधार्णा है वास्तविक रूप से ब्याच की राशी मूलधन से बड़ी भी हो सकती है इसलिए option 1 गलत जवाब है और option 2 सही चलिए समझते हैं कौन से स्थिती में ब्याच की राशी मूलधन से बड़ी हो सकती है मान लीजिए सुनिल 10,000 रुपए 10 प्रतिशत चक्रवृध्धी ब्याच यानि compound interest की दर से 10 वर्षों के लिए बैंक में जमा करता है आए ज्याद करते हैं उसे 10 साल बाद कितना ब्याच मिलेगा यहाँ P बराबर 10,000 रुपए R बराबर 10 प्रतिशत वार्षिक और T बराबर 10 वर्ष है यानि यहाँ N बराबर 10 है हमें ज्याद है कि A बराबर P कोश्ठक में एक धन आर बटे 100 कोश्ठक की घात N जहाँ चर A कुलधन राशी, P मूलधन, R ब्याच की दर और N समय को दर्षाते हैं इस तरह से A बराबर 10,000 गुणा कोश्ठक में एक धन 10 बटे 100 कोश्ठक की घात 10 बराबर 10,000 गुणा कोश्ठक में एक धन 1 बटे 10 कोश्ठक की घात 10 बराबर 10,000 गुणा कोश्ठक में 11 बटे 10 की घात 10 कैलकुलेटर की सहायता से अगर हम 11 बटे 10 के घात 10 का मान ग्यात करेंगे तो यह हमें लगभग 2.593742 इस प्रकार प्राप्त होता है इस तरह से ए बराबर 10,000 गुणा 2.593742 बराबर 25,937.42 रुपई मिलेगा चुकी चक्रवृत्य ब्याज बराबर कुलराशी रिन मूलधन बराबर 25,937.42 रिन 10,000 बराबर 15,937.42 तो बताईए ब्याज मूलधन से बड़ा है या छोटा ऐसे स्थितियों में आप पाएंगे कि हमें ब्याज मूलधन से अधिक भी प्राप्त हो सकता है मिथ्याधाना दो चक्रवृत्य ब्याज पर आठ प्रतिशत वार्षिक दर से एक वर्ष के लिए 15,000 रुपे उधार लिये जाते हैं यदि प्याज प्रतिएक तीन महिने बाद संयोजित किया जाता है तो ग्याद कीजिये कर्ज का भुकतान करने के लिए कितनी धनराशी देनी पड़ेगी ऐसे सवालों को हल करते समय कुछ बच्चे रूपांतरन अवधी यानि कन्वर्जन पिरेड पर ध्यान नहीं देते वे प्याज की दर आठ प्रतिशत और समय एक वर्ष लेकर सवाल को हल करते हैं ए बराबर पन्रह हजार गुणा कोश्ठक में एक धन आट बटे सो कोश्ठक की घात एक तो ए बराबर सोलह हजार दो सो रुपए इसलिए वे ओप्शन एक का चयन करते हैं जो की एक गलत जवाब है कुछ बच्चे रूपांतरन अवधी में परिवर्थन करते हैं लेकिन ब्याच की दर में परिवर्थन करना भूल जाते हैं इसी तरह कुछ बच्चे ब्याच की दर में परिवर्थन करते हैं लेकिन रूपांतरन अवधी में परिवर्थन करना भूल जाते हैं यहां रूपांतरण अवधी तीमाही है चुकि एक वर्ष में ब्याज को 12 बटे 3 बराबर 4 बर संयोजित किया जाएगा इसलिए हम कह सकते हैं कि दिये गए समय यानि एक वर्ष में रूपांतरण अवधी 4 गुणा 1 बराबर 4 होंगी यानि कि हमें N बराबर 4 लेना होगा चुकि एक वर्ष में ब्याज की 4 बार गणना की जाती है इसलिए हमें प्रत्यक 3 महिने का ब्याज 8 प्रतिशत विभाजित 4 बराबर 2 प्रतिशत लेना होगा अब हम देयराशी इस सूत्र की सहायता से प्राप्त कर सकते हैं इसमें संख्याएं रखकर हमें कुल धनराशी प्राप्त होगी 16,236.48 रुपए इसलिए उप्षन 4 सही जवाब है आज हमने देखी चक्रवृद्धी प्याज से संबंदित कुछ मिध्या धार नाएं अरुछ प्राप्त याएं झाल झाल